हेलो एवरीवन, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हैं Pathshala Rishikesh और आज हम करने जा रहे हैं हमारी प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स की आंसर की, जिसमें मैं बताऊंगा आपको हिंदी और Uttarakhand के आंसर्स और जीएस वाले सर आपको बताएंगे जीएस के आंसर। तो चलिए शुरू करते हैं। अखबार किस भाषा का शब्द है? आपको बहुत बार इस तरीके से क्वेश्चन मिलेंगे हिंदी से संबंधित, क्योंकि हिंदी भाषा में दूसरी भाषाओं के बहुत से शब्द है जो आज प्रयोग किए जाते हैं। उसी तरीके से अखबार किस भाषा का शब्द है? अरबी, तुर्की, फारसी या फिर पुर्तगाली। तो ऑप्शन ए अरबी इसका सही उत्तर होगा। अरबी शब्द याद करने की ट्रिक मैं आपको पहले भी एक बार बता चुका हूं। क्या है? कविता है कौन सी? अजब अदा आदत आदमी की, कुर्सी में कलम किताब, खबर कातिल औरत की, आखिर गैर गरीब औलाद, अल्लाह एहसान लियाकत की, दुनिया शराब जुलूस में, नतीजा किस्मत की कीमत का, जिक्र तमाम अदालत में, अक्ल आखिर तकदीर में, हिम्मत हौसला जिस्म मुकदमा, फैसला मुश्किल हलवाई का। ठीक है, इससे बहुत सारे आपके अरबी शब्द जो है कवर हो जाएंगे। हंस पद, हंस पद ये पाद किस विराम चिन्ह का एक और नाम है? पूर्ण विराम, अर्ध विराम, अल्प विराम या फिर त्रुटि विराम। तो इसका आंसर बनेगा आपका ऑप्शन ए त्रुटि विराम। त्रुटि विराम होता है जो हम ऐसे इस तरीके से यूज करते हैं जब कुछ छूट जाता है तो उसे लगाते हैं हम त्रुटि विराम। तो त्रुटि विराम का ही दूसरा नाम है क्या? हंस पद या हंस पाद। सामान्य कार्यालय पत्र में इनमें से किस घटक का उल्लेख नहीं किया जाता? ठीक है, प्रेषक अधिकारी का नाम, पत्र क्रमांक, विषय या फिर संदर्भ। सामान्य कार्यालय पत्र में इनमें से ऑप्शन डी संदर्भ का प्रयोग नहीं किया जाता। ठीक है, फिर है फोर्थ, निम्न हिंदी सम्मेलनों में से किसका स्थान गलत है? देखिए हिंदी सम्मेलनों से बहुत बार क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, हमारे हमने भी बनाया एक क्वेश्चन। तो देखिए निम्न हिंदी सम्मेलनों में किसका स्थान गलत है? तीसरा सम्मेलन हुआ नई दिल्ली, ठीक है, छठा लंदन, ग्यारहवा पोर्ट लुइस, हाँ जी ठीक है, सभी सही है। तो ऑप्शन डी सभी सही है। देवनागरी में आ की बराखड़ी का सुझाव किसने दिया था? बराखड़ी होती है आ आ ई ऐसे बराखड़ी होती है, तो आप उसे देखेंगे कि उसका सुझाव किसने दिया? विनोबा भावे, काका कालेलकर, डॉक्टर श्याम सुंदर दास या नरेंद्र देव। तो इसका आंसर बनेगा आपका ऑप्शन बी काका कालेलकर। इसी क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन एक निराला जी का उपन्यास नहीं है? ठीक है, इस तरीके से बहुत से क्वेश्चन बनने लगे हैं आपकी। उपन्यास कौन सा नहीं है, काव्य संग्रह कौन सा नहीं है, यात्रा वृत्तांत नहीं है। ठीक है, तो कौन सा उपन्यास नहीं है? अप्सरा, आराधना, प्रभावती या काले कारनामे। तो ऑप्शन बी आपका आराधना, आराधना, अर्चना और बहुत सारे ये हैं, ये क्या है सब काव्य संग्रह है इनके, ठीक है ना, उपन्यास नहीं है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर बनेगा। कौन सा है दूसरा एक? अर्चना। ठीक है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? अभी कुछ समय पहले किसी एग्जाम में क्वेश्चन आया है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? व्यंजन, शब्द, वर्ण या फिर स्वर। तो ऑप्शन सी वर्ण इसका सही उत्तर बनेगा। ठीक है, इंटरनेट को हिंदी में क्या कहते हैं? अगर आपको याद हो 2020 फॉरेस्ट गार्ड का पेपर क्वेश्चन बना था, पासपोर्ट को हिंदी में क्या कहते हैं। आज एक और क्वेश्चन बना है, इंटरनेट को हिंदी में क्या कहते हैं? भूजाल, जालपत्र, क्रमानुदेश या तंत्र जाल। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए भूजाल। ठीक है, ऑप्शन ए भूजाल। जालपत्र, जालपत्र होता है क्या? वेबसाइट। ठीक है, जालपत्र होता है वेबसाइट। क्रमानुदेश होता है सॉफ्टवेयर, क्या? सॉफ्टवेयर। ठीक है, तंत्रजाल तो नहीं होता। ठीक है, पर्यावरण शब्द का संधि विच्छेद कौन सा है? देखिए मुझे लगता है हिंदी के जो 20 क्वेश्चन है सबसे सरल क्वेश्चन है ये। पर्यावरण का शब्द का संधि विच्छेद कौन सा है? परिधन आवरण, परिधि आवरण, पर्यावरण, परिध आवरण। परिधन आवरण बनेगा पर्यावरण। ठीक है, कौन सी संधि होगी इसमें, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Pathshala Rishikesh में सभी वनडे एग्जाम, चाहे वो यूके ट्रिपल एस सी हो, यूकेपीएससी के कोई भी एग्जाम्स हो, सीडीएस, बैंक, एसएससी संबंधित सभी के लिए ऑफलाइन बैचेस चल रहे हैं। आप अपनी तैयारी को मजबूती देने के लिए उसमें एनरोल कर सकते हैं। जैसा करोगे वैसा भरोगे में कौन सा सर्वनाम है? संबंधवाचक, निजवाचक, पुरुषवाचक या फिर प्रश्नवाचक। संबंधवाचक सर्वनाम है जैसा करोगे वैसा भरोगे, क्योंकि अगर आप बोलोगे जैसा करोगे तो उसका भी कोई मतलब नहीं है, वैसा भरोगे तो जैसा करोगे का संबंध किससे है? वैसा भरोगे से है। डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त ने इनमें से किस ग्रंथ का हिंदी अनुवाद हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास शीर्षक से किया था? The modern vernacular literature of Hindustan, Histoire de la littérature hindoue et Hindustani, a history of Hindi literature, a sketch of Hindi literature. तो इसका आंसर बनेगा option A, the modern vernacular literature of Hindustan. ठीक है, क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक है। क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक है संबंध, अपादान, संप्रदान या अधिकरण। तो इसका आंसर बनेगा आपका ऑप्शन डी अधिकरण। अधिकरण में पर, ठीक है ना, पर मतलब आधार, आधार सूचित कर रहा है। उपसर्ग वह शब्दांश है जो, ठीक है, किसी शब्द के मध्य में जुड़ता है, किसी शब्द के आगे जुड़ता है, किस शब्द में कहीं भी जुड़ सकता है, किसी शब्द के पहले जुड़ता है। ठीक है, आपको बताना है, देखो बहुत ही ध्यान से करना है ये क्वेश्चन। तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर बनेगा किसी शब्द के पहले जुड़ता है। बच्चे करते हैं किसी शब्द के आगे जुड़ता है। अगर देखो आपने लिखा क्या, राम, मैं अभी एग्जांपल इसी तरह राम, तो राम के जो आगे है वो ये वाला पोर्शन है, ये तो राम से पहले है। ठीक है, तो राम के पहले जुड़ेगा अगर कुछ भी जुड़ेगा। ठीक है, निम्नलिखित में से नीलकंठ कौन सा शब्द है? योगरूढ़, रूढ़, यौगिक या इनमें से कोई नहीं। तो नीलकंठ जो शब्द है वो कैसा शब्द है? योग रूढ़, मतलब नीलकंठ दो शब्द मिले और तीसरे शब्द यानी शिव जी की तरफ इशारा करा, योग रूढ़ कहलाए। ठीक है, शब्दों की पद रचना पर आधारित भाषाओं के वर्गीकरण को क्या कहा जाता है? शब्दों की पद रचना पर आधारित, देखिए जब क्वेश्चन अलग से आए तो दो से तीन बार पढ़िए, ठीक है। शब्दों की पद रचना पर आधारित भाषाओं के वर्गीकरण को क्या कहा जाता है? आकृति मूलक वर्गीकरण, प्रभाव आधारित वर्गीकरण, ऐतिहासिक वर्गीकरण या कलात्मक वर्गीकरण। उसे बोलते हैं क्या? आकृति मूलक वर्गीकरण। लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, इस वाक्य की पहचान करें। ठीक है, लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, संदिग्ध वर्तमान, पूर्ण, सामान्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये बनेगा आपका क्या? ऑप्शन सी, पूर्ण वर्तमान, लड़के ने पुस्तक पढ़ी है। ठीक है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें अकर्मक क्रिया प्रयुक्त है? छात्रा लिख रही है, छात्र पढ़ रहा है, शिशु सो रहा है, बालक खेल रहा है। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, शिशु सो रहा है में क्या आएगी? अकर्मक क्रिया आएगी। ठीक है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। निर्लिप्त, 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 निर्लिप्त। तो ये होगा शुद्ध वर्तनी होगी इसकी निर्लिप्त। निम्न में से शेर का पर्यायवाची नहीं है। अगर आप शेरा वाली माता की आरती करते होंगे तो आप में से बहुत से लोग आज इसे सही कर रहे होंगे। ठीक है, तो के हरि, शार्दुल, हिरण्य या फिर पंचानन। ठीक है, तो के हरि और पंचानन तो जय अम्बे गौरी आरती में ही आते हैं। ठीक है, शार्दुल, शार्दुल का मतलब शेर अभी किसी एग्जाम में आया है, तो हिरण्य इसका सही उत्तर बनेगा। क्या? शार्दुल नहीं, हिरण्य। हिरण्य मतलब होता है सोना। ठीक है, हिरण्य मतलब तो सोना, कनक होता है एक पर्यायवाची, कुंदन। ठीक है, ये सब क्या है? स्वर्ण। ये सब क्या है? सोने के पर्यायवाची है। ठीक है, रावण सिर सरोज बनवारी, चली रघुवीर सिल मुखधारी। सिली मुख में अलंकार है। अच्छा ठीक है जी, रावण सिर सरोज बनवारी, चली रघुवीर सिली मुखधारी। ऑप्शन देखते हैं, उपमा, लटा अनुप्रास, अनुप्रास का तो नहीं है यहाँ पर, वृत्त अनुप्रास, श्लेष। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी आपका श्लेष अलंकार। क्यों? सिली मुख, सिली मुख दो बार आ रहा है। सिली मुख का मतलब श्लेष अलंकार क्या होता है? जब एक ही शब्द हुआ लेकिन एक ही शब्द के दो मतलब निकलते हैं। सिली मुख का मतलब होता है भंवरा, श्रीमुख का मतलब होता है बाण या तीर जिसे आप बोलते हैं। सिलीमुख का मतलब युद्ध भी होता है। ठीक है, तो एक ही शब्द के तीन मतलब निकल गए हैं, तो श्लेष अलंकार होगा। ये थे हिंदी क्वेश्चन। अब करेंगे हम Uttarakhand के। अंग्रेजों के समय गढ़वाल क्षेत्र में कितने परगने और पट्टियां थी? ठीक है, गढ़वाल की बात हो रही है। ग्यारह परगने छियासी पट्टियां, बारह परगने अठासी पट्टियां, उन्नीस परगने एक सौ पच्चीस पट्टियां या फिर अट्ठारह परगने और चौरासी पट्टियां। तो गढ़वाल क्षेत्र में उस समय पर थे ऑप्शन ए आपका ग्यारह परगने और छियासी पट्टियां। अगर हम बात करेंगे कुमाऊं क्षेत्र की, तो कुमाऊं क्षेत्र में थे उन्नीस परगने और एक सौ पच्चीस पट्टियां।
चौदह नृतकों का सुंदर चित्रण किस शैल चित्र में किया गया है? मलारी, हुडली, बनकोट या फिर कसार देवी। चौदह नृतकों का चित्रण ये किया गया आपका कसार देवी में, ठीक है ना। मलारी, मलारी से क्या है? पांच दशमलव दो किलो का मुखावरण मिला है। क्या मिला है? मुखावरण, ठीक है। और हुडली, हुडली क्या है? नीले रंग के शैल चित्र, ठीक है, नीले रंग के शैल चित्र। बनकोट की बात करें तो आठ ताम्र मानव आकृतियां, ताम्र मानव आकृति, ठीक है। चलिए, वर्तमान समय अधिकार संरक्षण, वर्तमान बाल अधिकार संरक्षण आयोग की अध्यक्ष कौन है? संतोष चौहान, विजया बड़थ्वाल, कल्पना सैनी या फिर उषा नेगी। तो बाल अधिकार संरक्षण आयोग की अध्यक्ष है ऑप्शन डी आपकी उषा नेगी। अगर संतोष चौहान की बात करेंगे तो ये महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष है। इसकी महिला आयोग प्रथम, ठीक है। अगर बात करेंगे विजया बड़थ्वाल की तो वर्तमान महिला आयोग की अध्यक्ष, वर्तमान महिला आयोग, ठीक है। बात करेंगे हम कल्पना सैनी की तो ये ओबीसी की, ओबीसी जो कमेटी है उसकी अध्यक्ष है। निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, गणदेश समाचार पत्र 1930, समता साप्ताहिक 1934, स्वर्गभूमि 1934, हितैषी 1936। तो गणदेश समाचार पत्र ये नहीं, गलत है। गणदेश समाचार पत्र आया था उन्नीस सौ उनतीस में, तीस में नहीं, तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा ग्लेशियर पिथौरागढ़ में नहीं है? पॉन्टिंग, पिनौरा, सुखराम या फिर मौला। पॉन्टिंग तो है, पिनौरा भी है, मौला है। Option C Sukhram glacier. Sukhram पड़ता है कहाँ? बागेश्वर में। सुखराम ग्लेशियर आपका है बागेश्वर में, ठीक है। Uttarakhand संघर्ष वाहिनी द्वारा नशा नहीं रोजगार दो का नारा कब दिया गया था? Uttarakhand संघर्ष वाहिनी जिन्होंने शराब विरोधी आंदोलन में बहुत बढ़ चढ़कर भाग लिया था और इनके द्वारा एक नारा दिया गया, नशा नहीं रोजगार दो, और ये नारा दिया गया था आपका ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौरासी में। राज्य की लंबाई पूर्व से पश्चिम है, बहुत ही सरल क्वेश्चन, तीन सौ बावन, तीन सौ बीस, तीन सौ अट्ठावन, तीन सौ अट्ठाईस। तो देखिए इस तरीके से है, यानी पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है, ठीक है, तीन सौ बावन। तो पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है कितनी? तीन सौ अट्ठावन, तीन सौ अट्ठावन।
ठीक है, तीन सौ अट्ठावन। और अगर हम बात करेंगे उत्तर से दक्षिण की, उत्तर से दक्षिण की, तो यह है कितनी आपकी? तीन सौ बीस। तो ऑप्शन डी उत्तर का सही उत्तर होगा तीन सौ अट्ठावन, पूर्व से पश्चिम तीन सौ बीस। थुमका किसकी सहायक नदी है? थुमका किस, काली, कुठी यांगटी, पूर्वी धौली गंगा या फिर नंधौर। तो थुमका जो है वो है कुठी यांगटी की सहायक नदी। ठीक है, अलकनंदा और खांडव गंगा के संगम पर स्थित है। त्रिपणी प्रयाग, डुंडी प्रयाग, पैन पैनखंडा प्रयाग या फिर शिव प्रयाग। तो अलकनंदा और खांडव गंगा के संगम पर स्थित है शिव प्रयाग। पिछले मॉक में भी बता चुका हूं मैं आपको। पुष्कर तीर्थ व हर की पौड़ी की तरह महत्व वाला ताल है। भीमताल, नैनीताल, नौकुचिया ताल या फिर भीमताल। तो भीमताल दो बार आ गया तो ये तो नहीं है। तो ऑप्शन सी नौकुचिया ताल इसका सही उत्तर होगा। तप्त कुंड व मदनकोट कुंड, देखिए तप्त कुंड तीन जगह पर है, लेकिन अभी हमने आपको दो को चीजें एक साथ दी। तप्त कुंड व मदनकोट कुंड स्थित है अल्मोड़ा, टिहरी, बागेश्वर या फिर पिथौरागढ़। तो ऑप्शन डी पिथौरागढ़ इसका सही उत्तर बनेगा। राज्य में कितने प्रकार की रेशम उत्पादित की जाती है? तीन, चार, पांच या फिर छह। तो राज्य में छह सॉरी चार तरीके की रेशम उत्पादित की जाती है, जिसमें मलबरी, मलबरी, टसर, ठीक है, मूंगा और एरी, एरी, इस चार तरह की रेशम उत्पादित की जाती है। कहां पर? Uttarakhand में। कौन कौन सी? मलबरी, टसर, मूंगा और एरी। ठीक है, ब्राइट एंड कॉर्नर नामक प्रसिद्ध स्थल स्थित है पिथौरागढ़, नैनीताल, अल्मोड़ा या फिर चमोली। ब्राइट एंड कॉर्नर नामक स्थल है आपका ऑप्शन सी अल्मोड़ा में। कुमाऊं क्षेत्र का पहला नगर माना जाता है, ठीक है, अल्मोड़ा, कौसानी, चंपावत या फिर रुद्रपुर। तो चंपावत को माना जाता है कुमाऊं क्षेत्र का सबसे पहला नगर। कैपिटल ऑफ एडवेंचर टूरिज्म के नाम से जाना जाता है औली, मसूरी, नैनीताल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। एडवेंचर टूरिज्म किसे बोलते हैं? तो इसे बोलते हैं ऋषिकेश को। ठीक है, ऋषिकेश को। हिमालयन सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना कब और कहां की गई? 2011 हल्द्वानी, 2009 अल्मोड़ा, 2010 हरिद्वार या इनमें से कोई नहीं। हिमालयन सांस्कृतिक केंद्र तो ये हुई थी आपकी, इसका आंसर बनेगा इनमें से कोई नहीं। 2010 में तो हुई थी, लेकिन कहाँ हुई थी? दून में, ठीक है ना, देहरादून में हुई थी। उत्तर भारत का पहला सिनेमाघर the electric picture palace Mussoorie में कब शुरू हुआ? ठीक है, मसूरी में कब शुरू हुआ? देखिए कितनी बड़ी बात है कि उत्तर भारत का पहला सिनेमा घर भी कहाँ खुला? हमारे मसूरी में खुला, और ये शुरू हुआ था 1914 में, ठीक है, और 1990 में ये बंद हो गया। ठीक है, बोरी मेला किस जनपद में लगता है? चमोली, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा या फिर उत्तरकाशी। तो ये लगता है आपका कहाँ? चमोली में, जब लाटू देवता के कपाट खुलने वाले होते हैं। किसके? लाटू देवता, लाटू देवता के कपाट, लाटू देवता के कपाट खुलने, लाटू देवता के कपाट खुलने पर, ठीक है। मिर्जे व टांक किसके पारंपरिक परिधान है? कुमाऊनी पुरुषों के, गढ़वाली पुरुषों के, जौनसारी पुरुषों के या भोटिया पुरुषों के। तो मिर्जे और टांक जो हैं वो कुमाऊनी पुरुषों के परिधान हैं। सर्वाधिक व सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है, ठीक है, सर्वाधिक जनघनत्व और सबसे कम देहरादून और हरिद्वार, हरिद्वार और पौड़ी, देहरादून और पौड़ी, हरिद्वार और उत्तरकाशी। तो ऑप्शन डी हरिद्वार में सबसे ज्यादा और उत्तरकाशी में सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। हाल ही में Uttarakhand के कितने शिक्षकों को एनसीईआरटी द्वारा कला सम्मान से नवाजा गया? पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर अठारह। तो सत्रह शिक्षकों को Uttarakhand के दिया गया है क्या कला सम्मान। 2016 में स्थापित Uttarakhand आवासीय विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? रामनगर, काशीपुर, हल्द्वानी या इनमें से कोई नहीं। तो दो कौन सा आवासीय विश्वविद्यालय? तो यह है आपका ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। ये पड़ता है आपका कहाँ? अल्मोड़ा में, ठीक है, अल्मोड़ा। कंजू, सेमल, हल्दू, खैर, सीसू किस प्रकार के वनों के वृक्ष हैं? ठीक है, उपोष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय, उपोष्ण कटिबंधीय आर्द्र पतझड़, कोड़धारी वन। कंजू, सेमल, हल्दू, खैर, सीसू। तो यह है आपके ऑप्शन ए, उपोष्ण कटिबंधीय वन के। छायागाढ़ बुग्याल किस जनपद में है? चमोली, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा या फिर पिथौरागढ़। तो छायागाढ़ बुग्याल, अच्छा जी ठीक है, छायागाढ़ बुग्याल आपका पड़ता है कहाँ? ऑप्शन बी उत्तरकाशी में। सोनगाढ़ बुग्याल भी बोला जाता है। कौन सा? सोनगाढ़ बुग्याल, ठीक है। गोपेश्वर में स्थित जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ उनबे, नब्बे या फिर इक्यानवे। तो उन्नीस सौ उनबे में स्थापित हुआ था गोपेश्वर में जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान। कुली बेगार के समय डिप्टी कमिश्नर कौन थे? कुली बेगार जब हुआ था, कुली बेगार का अंत हुआ, उस समय डिप्टी कमिश्नर कौन थे? रैमजे, पर्सी विंडम, बैकेट या फिर डायबिल। देखिए कमिश्नर्स को आप इस तरीके से याद कर लीजिए कि कहीं से भी क्वेश्चन आए आपको आना चाहिए, कमिश्नर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो कौन था उस समय पे डिप्टी कमिश्नर की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, तो वो था आपका ऑप्शन डी डायबिल। डायबिल आपका कमिश्नर था। अगर आप कुमाऊं कमिश्नर की बात करें तो वो था पर्सी विंडम, इसका कार्यकाल कब से है? चौदह से चौबीस तक, ठीक है, पर्सी विंडम था, ठीक है। लेकिन अगर हम डिप्टी कमिश्नर या फिर आप बात करेंगे तो अल्मोड़ा का कमिश्नर, तो वो था डायबिल।
निम्न में से कौन अल्मोड़ा अखबार का संपादक नहीं रहा? जीवानंद जोशी, सदानंद सनवाल, विष्णुदत्त नेगी या बुद्धिवल्लभ पंत। तो ये होगा आपका ऑप्शन सी, विष्णुदत्त जोशी थे क्योंकि, ठीक है, विष्णुदत्त जोशी थे। मैंने आपको इसकी ट्रिक भी बताई थी, क्या जो मैंने आपको बताया था कि मोहन का जीवन सदा विष्णु बद्री का रहा, ठीक है ना। मदन मोहन मालवीय गढ़वाल कब आए थे? चौदह, पंद्रह, सोलह या फिर सत्रह। तो मदन मोहन मालवीय आए थे आपका ऑप्शन डी 1917 में। किसने मुजफ्फरनगर कांड को देश में सभ्य समाज पर एक कलंक बताया? बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत, चंडी प्रसाद भट्ट या गोविंद वल्लभ पंत। देखिए ये कथन है, ये कहा मतलब बात कही गई है और इंपॉर्टेंट है। तो ये कहा था हमारे रेमन मैग्सेसे प्राप्त करता चंडी प्रसाद भट्ट जी ने। बेतालेश्वर मंदिर स्थित है अल्मोड़ा, चमोली, पिथौरागढ़ या फिर उत्तरकाशी। तो अल्मोड़ा में स्थित है आपका बेतालेश्वर मंदिर। घराटों पर कर किस कुमाऊं कमिश्नर ने लगाया था? पर्सी विंडम, गोयन, बैकेट या कैंपबेल। तो घराटों पर कर लगाया था आपका ऑप्शन सी बैकेट। बैकेट को आप बोलेंगे ब्रैकेट, घराटों पर ब्रैकेट लगा दिया, ठीक है, किससे? बैकेट में। पर्सी विंडम की बात करेंगे तो पर्सी विंडम का मैंने कार्यकाल आपको बता दिया। कैंपबेल 1906, इसमें गलोगी परियोजना का कार्य शुरू हुआ। 1909 में गलोगी में का मतलब विद्युत परियोजना, विद्युत उत्पादन शुरू हो गया था। कंटूर फार्मिंग एक अन्य नाम है किसका? समोच खेती, सीढ़ीदार खेती, स्थानांतरित खेती या झूमिंग खेती। तो कंटूर फार्मिंग समोच खेती को ही कहा जाता है। स्थानांतरित और झूमिंग खेती तो लगभग एक ही चीज है, ठीक है, समोच खेती को कहा जाता है। काणासर स्थित है मसूरी, चकराता, लाखा मंडल या कालसी। तो काणासर आपका स्थित है ऑप्शन बी चकराता। अगर देखा जाए तो चकराता से भी करीबन 26 किलोमीटर दूर पड़ता है काणासर। बहुत ही सुंदर जगह है प्राकृतिक नज़ारों के लिए। Uttarakhand में लोक चित्र खौड़िया बनाया जाता है थाली में, मंडप में, शरीर में या द्वार में। देखिए Uttarakhand में हम कला से बहुत ज्यादा परिचित रहते हैं, अलग अलग हम मतलब फंक्शंस में कुछ ना कुछ डिजाइन करते हैं। तो खौड़िया बनाया जाता है कब? मंडप में, ऑप्शन बी। थाली में बनाते क्या? साली। साली एक तरीके की मतलब ड्राइंग होती है। शरीर में गोदना करवाते हैं, ठीक है ना, गोदना। द्वार में लक्ष्मी पौ लगते हैं, क्या लगते हैं? लक्ष्मी पौ, ठीक है। भावरी, कुमैया, रच भैंसी आदि बोली किस जनजाति द्वारा बोली जाती है? भोटिया, राजी, जौनसारी या फिर बोक्सा। तो देखिए भावरी, कुमैया और रज भैंसी बोली जाती है ऑप्शन डी आपके बोक्साओं द्वारा। निम्न में से कौन सा राजमार्ग यमुनोत्री के लिए जाता है? N H seven, N H thirty four, N H one thirty four या N H one zero seven. तो आपका आंसर बनेगा क्या? यमुनोत्री। अच्छा ठीक है, तो यमुनोत्री के लिए जाती है एन एच वन थर्टी फोर। अगर हम बात करेंगे एन एच सेवन तो ये जाता है कहाँ? बद्रीनाथ, ठीक है। अगर हम बात करेंगे थर्टी फोर की तो ये जाता है गंगोत्री।
गंगोत्री, ये यमुनोत्री और ये जाता है गौरीकुंड तक, ठीक है, गौरीकुंड, गौरीकुंड मतलब नैनीताल का आखिरी पड़ाव जहां पर गाड़ियां जाती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? ठीक है, लोहारी नागपाला परियोजना उत्तरकाशी, विष्णुप्रयाग परियोजना रुद्रप्रयाग, मनेरी भाली परियोजना उत्तरकाशी या सप्तेश्वर परियोजना पिथौरागढ़। तो विष्णु प्रयाग परियोजना रुद्रप्रयाग में तो नहीं है, ये है आपकी कहाँ, चमोली में, अलकनंदा नदी पर है, तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। प्रदेश में जीएसटी कर प्रणाली लागू की गई 1 जनवरी 2017, 1 अप्रैल 2017, 1 जुलाई 2017 या 1 अगस्त 2017। तो 1 जुलाई 2017 को जीएसटी प्रणाली लागू की गई थी। राज्य निर्माण आंदोलन में दिव्यांग हुए आंदोलनकारियों को राज्य सरकार द्वारा प्रतिमाह पेंशन दिया जाता है 5,000, 6,000, 8,000 या फिर 10,000। तो देखिए जो दिव्यांग हुए हैं उन्हें दिया जाता है कितना, 10,000 रुपए। Uttarakhand के किस व्यक्ति को हिंदी साहित्य में निराला के समकक्ष रखा गया है? हिमांशु जोशी, उत्तरा चंद्रकुंवर बर्तवाल, शैलेश मटियानी, पीताम्बर दत्त बर्तवाल। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Uttarakhand के संदर्भ में, ठीक है ना, आज ही याद कर लीजिए। तो ये है आपका ऑप्शन बी चंद्र कुंवर बर्तवाल, ठीक है। ये थे Uttarakhand और हिंदी से संबंधित जो मौखिक क्वेश्चन थे। आगे क्वेश्चन आपको जीएस वाले सर करेंगे। धन्यवाद।
हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। तो प्रैक्टिस सेट 6 जो Uttarakhand Exams के लिए हर सैटरडे को फ्री अवेलेबल कराया जाता है पाठशाला की तरफ से, उसकी हम करने जा रहे हैं आंसर की। ठीक है गाइज, क्या करने जा रहे हैं? तो हम करने जा रहे हैं आंसर की करने जा रहे हैं और इसमें हम करेंगे जीएस के पार्ट को डिस्कस। ठीक है, Pathshala Rishikesh के ऑफलाइन बैचेस स्टार्ट हुए हैं इन सभी एग्जाम्स के लिए, तो आप एनरोल कर सकते हैं हमारे मॉर्निंग इवनिंग के बैचेस पर। तो क्वेश्चन के साथ शुरू करते हैं। जीएस का पार्ट होगा, इसमें आपको हम एक्स्ट्रा जानकारी देते हुए साथ साथ चलेंगे, तो आप नोट कर सकते हैं उसको, ताकि आपके एग्जाम को हो जाए पूरा का पूरा बूस्ट एकदम बढ़िया से और आपका एग्जाम हो जाए क्लियर। ठीक है, आप पीएससी के जो एग्जाम होने वाले हैं तो उसके लिए भी ये जो 40 क्वेश्चन होने वाले हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। और हमारे जो PCS के लिए है उसके लिए रीजनिंग क्लासेस भी चल रही है, प्रांजल कर्नाटक सर उसको करा रहे हैं, तो आप वहां पर भी कवर अप कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे। बुद्ध ने, आपको मालूम होगा, गौतम बुद्ध के बारे में हम पढ़ते हैं, बुद्धिज्म को उन्होंने फैलाया और बुद्धिज्म के बारे में हम पढ़ते हैं तो उनके जन्म से लेकर के उनके मृत्यु तक कई सारी घटनाएं हैं, उसमें उपदेश देने की भी घटना है। लेकिन अभी क्वेश्चन क्या पूछा गया है? पूछा गया है कि उन्होंने जो उपदेश दिए वो सबसे ज्यादा कहां दिए थे? वैशाली, श्रावस्ती, कौशाम्बी और राजगृह में। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्रावस्ती में, ये आप सभी को मालूम है। जबकि राजगृह में जो है आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर पहली बौद्ध संगति हुई थी। आंसर इसका श्रावस्ती हो जाएगा। क्या इसकी एक्सप्लेनेशन है वो भी देख लीजिए। बुद्ध के सबसे अधिक शिष्य जो थे वो कौशल राज्य में थे और कौशल राज्य की जो कैपिटल थी वो थी श्रावस्ती। इतनी बात आ रही है आपको समझ में? उम्मीद है आपको ये समझ आ रही होगी और आप इसे याद भी कर लेंगे। तो बुद्धिज्म से, एंशिएंट हिस्ट्री से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी?
देखिए, आपने अगर प्रैक्टिस सेट कर लिया है तो भी अच्छी बात है, और अगर आप यहाँ भी क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो आपको पूरी कोशिश करनी है कि आप क्वेश्चन पढ़ें और साथ साथ आंसर कर लें। आप समझना कि ये क्वेश्चन क्या है। कहा गया निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की, दक्कन की। अब आप में से कई लोग जो आंसर देंगे वो देंगे अशोक को, लेकिन मैं कहूंगा ये गलत है। क्यों? क्योंकि सही आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने ऐसा किया था। देखो मेरी बात ध्यान से समझना कि कई जगह अशोक का भी नाम आता है, लेकिन उसने सिर्फ कलिंग, उसने सिर्फ कलिंग को जीता था। अगर यहां पर चंद्रगुप्त मौर्य नहीं होता तो आप कहते कि हाँ बिल्कुल अशोक साउथ इंडिया में मतलब कलिंग में गया था, कलिंग कहां, उड़ीसा में गया था और उसने जीता था, लेकिन आंसर चंद्रगुप्त मौर्य है। आपको इस क्वेश्चन के हिसाब से एक्सप्लेनेशन को मिल जाएगा। अगर सल्तनत काल की बात कर लें, मेरी बात ध्यान देना, अगर हम सल्तनत काल की बात कर लें तो आपका आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी जो था वो दक्षिण भारत की तरफ गया था, अगर अशोक वहां पर ना होता तो। चलिए ये उसके एक्सप्लेनेशन है। संस्थापक कौन? चंद्रगुप्त मौर्य, आप सभी को मालूम, दक्षिण भारत की विजय प्राप्त की थी। इस संदर्भ में अशोक के अभिलेखों, जैन एवं तमिल साक्ष्यों से जो जानकारी प्राप्त होती है, आप समझ रहे मेरी बात को, जो जानकारी प्राप्त होती है दक्षिण भाग के अनेक स्थलों में अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए, किंतु अशोक ने एकमात्र किसको जीता था भाई? कलिंग को जीता था। तो आपको ध्यान देना है कि दक्षिण में जो विजय का मामला है वो किसके साथ है? चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। ठीक है, इसके साथ आंसर ये हो जाएगा। आगे चलते हैं और जल्दी से जल्दी आपको कम टाइम में आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन मिले, यही हमारी कोशिश है। दूसरा जो एम्पायर है वो है गुप्ता एम्पायर। गुप्ता पीरियड आपको मालूम होगा, हम गुप्ता संवत की बात कर रहे हैं। क्या गुप्ता संवत, ये क्या होता है? कैलेंडर होता है। आपको जैसे शक संवत मालूम होगा, विक्रम संवत मालूम होगा, और हम यहां पर बात कर रहे हैं गुप्त संवत की। गुप्त संवत जो 319 ईस्वी के आसपास स्टैब्लिश किया गया था, बोला गया ये किसने स्टैब्लिश किया था? चंद्रगुप्त फर्स्ट ने, श्रीगुप्त ने, चंद्रगुप्त द्वितीय ने, घटोत्कच। तो श्रीगुप्त को तो माना जाता है कि भाई इन्होंने क्या की थी, इन्होंने की थी स्थापना, स्थापना की थी गुप्त वंश की। चंद्रगुप्त वन जो है वो है इसका सही आंसर। चंद्रगुप्त फर्स्ट ने गुप्त संवत चलाया था 319 ईस्वी के आसपास, यह आपको ध्यान देना है। आइए, तो एंशिएंट हिस्ट्री के क्वेश्चन थे, हमने एंशिएंट हिस्ट्री को कवर किया। ये मेजर टॉपिक है मौर्य वंश है, चाहे वो सामाजिक व्यवस्था हो, उनकी राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था हो, राजाओं के बारे में सवाल हो, हर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आते हैं दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया? तो देखो जरा ध्यान से, दिल्ली सल्तनत की अगर हम बात करें तो जो दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड रहता है वो 1206 ईस्वी से 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक, आ, माफ कीजिएगा <clears throat> ये तो गुलाम वंश का हो गया, ठीक है। 1206 ईस्वी से और 1526 तक का जो टाइम पीरियड होता है ये माना जाता है दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड, ठीक है, दिल्ली सल्तनत का। इसके बाद मुगल्स आ गए थे, तो आपको 1206 से 1526 तक की बात है। पूछा गया इस ड्यूरेशन में किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया था, तो देखो इसका आंसर तुगलक, खिलजी, सैयद एक होना है, तो आंसर हो जाएगा खिलजी वंश। इन्होंने कब से कब तक किया था, तो ध्यान देना 1290 से और 1320 तक इनका शासन रहा था खिलजी वंश का, ठीक है। सबसे पहले वहां पर कौन आया था, तो आप कहेंगे गुलाम वंश आया था। फिर कौन आया था, गुलाम के बाद खिलजी आया था, गुलाम, तुगलक आया था, तुगलक वंश, फिर आया था सैयद वंश, और फिर आया था तुगलक, सैयद और लोधी, ठीक है। ये डायनेस्टी थी दिल्ली सल्तनत के अंदर और इन्होंने शासन चलाया था। यहाँ पर जो खिलजी है उसका आंसर ये वाला है। तो खिलजी ने सबसे कम समय तक, लगभग 30 सालों तक के आसपास, 28-29 भी कुछ बुकों में मिलता है, लेकिन खिलजी ने जो था लगभग 30 सालों तक यहाँ पर शासन चलाया था। आगे आते हैं, हिस्ट्री से ही क्वेश्चन है और ये गवर्नर जनरल टाइम पीरियड का क्वेश्चन है, आप ऑप्शन देख करके समझ गए होंगे, उम्मीद है। कहा गया रिंग फेंस की नीति, रिंग फेंस की नीति का संबंध इनमें से किससे है? रिंग फेंस की नीति, कुछ लोग अगर हिंदी में पढ़ते होंगे तो इसी को कहा जाता है घेरे की नीति, घेरे की नीति। देखो जो गवर्नर जनरल वायसराय आए हैं उन्होंने बहुत सारी पॉलिसीज चलाई हैं। जैसे आपको याद होगा एक संधि थी सहायक संधि, लास्ट एग्जाम में इससे क्वेश्चन रखा गया था और आपको उसकी प्रैक्टिस करने का मौका मिला होगा, ठीक है, आपने ये ध्यान दिया होगा। इसी तरह से एक नीति होती है जिसे हम हड़प नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? हड़प नीति कहते हैं। उम्मीद है आपको ये समझ आ रहा होगा। तो अभी जो क्वेश्चन है फिलहाल वो है घेरे की नीति से। घेरे की नीति से क्या संबंधित है तो ध्यान देना, क्या हेनरी लॉरेंस आप कह रहे हो? अगर ये कह रहे हो तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वॉरेन हेस्टिंग्स जो था, वॉरेन हेस्टिंग्स जो था वो जाना जाता है घेरे की नीति से, ठीक है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की बात करें तो हड़प नीति आपको याद होगा। और ये है लॉर्ड क्लाइव। अगर लॉर्ड क्लाइव की बात करें तो इन्होंने किया था इलाहाबाद की संधि। क्या किया था इन्होंने? इलाह इलाहाबाद की संधि की थी, इलाहाबाद की संधि। और इलाहाबाद की संधि मेरे दोस्तों कब हुई थी? तो आप कहोगे 1765 में हुई थी सर, ठीक है। ये किसके साथ हुई थी? तो ये मुगल बादशाह के साथ हुई थी। ये मुगल बादशाह यानी कि शाह आलम द्वितीय के साथ हुई थी, मुगल बादशाह के साथ हुई थी, ये वाली बात आपको ध्यान देनी है। और हुई थी अवध के नवाब के साथ। किसके साथ हुई थी? अवध के नवाब, अवध के नवाब के साथ। आ रही है इतनी बात समझ में? चलिए आगे चलते हैं और चीजों को समझते हैं। अगला क्वेश्चन है काबा। काबा क्या है? जैसे ये वर्ड आया होगा तो आप लोग अगर इसमें तुक्का भी मारोगे तो मुझे लगता है कि सही हो जाएगा आपका आंसर, और होना भी आपका आंसर क्या चाहिए? सही चाहिए। इस बात पे आपको विशेष ध्यान देना होगा। तो देखिए जो ये क्वेश्चन है काबा क्या है, चार ऑप्शन आपके सामने है। आपने देखा होगा मुस्लिम पवित्र स्थल है, बिल्कुल सऊदी अरब की ये बात है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। थोड़ी सी इसकी एक्सप्लेनेशन देखेंगे और चीजों को समझते हुए चलेंगे आगे। देखो इस तरह के कुछ जो क्वेश्चन होते हैं ये बिल्कुल एकदम बाउंसर की तरह होते हैं। अगर आपको समझ आ जाए और आप चाह रहे हो कि रिस्क लेना चाहो तो ये क्वेश्चन आपको एक लाख की भीड़ से, जो एक लाख की भीड़ है उसे सीधा ला करके आपको दस हजार में ले आता है, ऐसा तुक्का। लेकिन अगर आप इसे छोड़ देंगे और आप रिस्क नहीं लेंगे तो आप भीड़ में ही बने रहेंगे। तो कई बार थोड़ा थोड़ा रिस्क लेना चाहिए, लेकिन सोच समझ कर। ये आता है, ये रिस्क कैसे लेंगे, तो ये लेंगे आप प्रैक्टिस कर करके पाठशाला के साथ। तो पूछा गया काबा सऊदी अरब के, मतलब जो काबा था वो सऊदी अरब के मक्का के अल मस्जिद अल हरम में स्थित एक घना आकार की इमारत है, बस यही है। तो ये मुस्लिमों से संबंधित एक पवित्र स्थल है। कुरान के अनुसार काबा का निर्माण इब्राहिम एवं उनके पुत्र इस्माइल द्वारा किया गया था। विश्व के सभी मुसलमान काबा की ओर उन्मुख होते हैं। चलिए अपनी प्रार्थना के समय भारत के राष्ट्रपति, यानी कि पॉलिटी से क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाने की प्रक्रिया, हटाने की जो प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है, आपको बताया जाता है। महाभियोग, महाभियोग को आप जानते हैं इंपीचमेंट के नाम से, और संविधान में अनुच्छेद पूछा गया है। तो देखो आपको ध्यान देना है, कुछ आर्टिकल होते हैं जिन्हें हम 53, 55 के नाम से जानते हैं, हम 60 के नाम से जानते हैं, 61 के नाम से जानते हैं, 72 के नाम से जानते हैं। ये सारे आर्टिकल प्रेसिडेंट से रिलेट करते हुए हैं। अगर 60 की बात करें तो यहां पर ओथ हो जाती है प्रेसिडेंट की, 61 तो 61 हो जाएगा बिल्कुल इसका आंसर, यानी कि यहां पर जो महाभियोग इंपीचमेंट है वो है 61, ठीक है। 72 क्या है, तो आप कहेंगे क्षमादान, और क्षमादान को कहा जाता है पार्डनिंग पावर, इस बात को याद रखोगे। तो साथ साथ 76 भी याद कर लो, 76 में क्या है, तो बच्चा बच्चा आज जानेगा कि इसमें है महान्यायवादी, क्या है महान्यायवादी। चलो आगे चलते हैं। आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है। देखो हो सकता है कि मैं क्वेश्चन आपको थोड़ा जल्दी पढ़ रहा हूं, लेकिन आपको इस बात का ध्यान देना है कि आप क्वेश्चन को आराम से पढ़ें, आप मेरी आवाज वॉइस को थोड़ा सा कम कर लें, वीडियो को पॉज कर लें और फिर क्वेश्चन पढ़ें और आंसर करने की कोशिश करें। मैं पूरा टाइम दे रहा हूं कि आप आंसर यहां पर करें ताकि आपकी प्रैक्टिस डबल हो जाए और आपको सारी चीजें याद भी हो जाएं। आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है। आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है। क्या आप समझ पा रहे हैं ये बात? क्या आपको समझ आ रही है क्या लिखा हुआ है? देखो आपातकाल लगता है तो आर्टिकल 352, मेरे भाइयों ध्यान देना, आर्टिकल 352 आपातकाल की बात करता है। आर्टिकल 356 आर्टिकल आपको बताया जा रहा है, ये किसकी बात करता है? तो ये करता है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट रूल की। किसकी बात करता है? प्रेसिडेंट रूल की। 360, आर्टिकल 360, आर्टिकल 360 बात करता है फाइनेंशियल इमरजेंसी की। किसकी बात करता है? तो आप कहोगे फाइनेंशियल इमरजेंसी की, मतलब वित्तीय आपातकाल की। इतनी बात आ रही है समझ में? तो यहां पर बात तीन सौ बावन की है, इसकी नहीं है और इसकी नहीं है। विधानसभा की अवधि कौन बढ़ा सकता है? राष्ट्रपति, संसद, राज्य के राज्यपाल या राज्य विधानमंडल? तो प्यारे बच्चों ये बढ़ाई जा सकती है संसद के द्वारा। ये लिखी लिखाई और पढ़ी पढ़ाई बातें हैं, इसको आपको जानना होगा। आगे चलते हैं। निम्न में से किस संविधान अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मूल अधिकार को, अधिकारों के क्रियान्वयन को स्थगित कर सकते हैं? अनुच्छेद 20 एवं 21 के अतिरिक्त। क्वेश्चन का मतलब आपको समझाया जाए तो देखो कहा गया, थोड़ा सा समझते हैं कि क्या हुआ ये, है ना, थोड़ा सा ये टेक्निकल प्रॉब्लम है, इसको सही कर लेते हैं, बस हो गया, है ना, सही हो जाती हैं चीजें कभी-कभी। चलिए समझिएगा, निम्न में से किस संविधान अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मूल अधिकारों के कार्यान्वयन या आप इसे कहें कि इंप्लीमेंटेशन को स्थगित कर सकते हैं। ध्यान से इस क्वेश्चन को समझना। देखो होता क्या है, जब हमारे यहां राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, यानी कि 352 के अकॉर्डिंग हमारे यहां लगती है नेशनल इमरजेंसी। नेशनल इमरजेंसी के तीन कारण हो सकते हैं। एक होता है जब बाहरी आक्रमण हो जाए, जब बाहरी आक्रमण हो जाए, युद्ध जैसे हालात हो जाएं, और एक टर्म आती है जिसे कहा जाता है सशस्त्र विद्रोह या आर्म्ड रेबेलियन। ठीक है, ये इंग्लिश में भी मैं आपको बोल दूंगा ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। ये कहा गया कि एक्सटर्नल एग्रेशन, बाहरी आक्रमण हो जाए, ये कहा गया वॉर वाली सिचुएशन आ जाए, और ये कहा गया सशस्त्र विद्रोह। अब देखो जो ये तीसरी टर्म है, पहले ये टर्म नहीं होती थी, ये टर्म बाद में ऐड कई, कब ऐड की गई? ये की गई 44 अमेंडमेंट 1978 से। ये बात हर कोई जानेगा आज, 44 1978 से। ठीक है, इसके बदले पहले क्या था? तो पहले कुछ बातें थी। पहले क्या था? पहले इसमें एक टर्म होता था आंतरिक सुरक्षा का मामला। आंतरिक सुरक्षा क्या होता था? पहले ये टर्म होती थी आंतरिक सुरक्षा, लेकिन अब ये टर्म नहीं है। यही टर्म कह करके इंदिरा गांधी के समय में क्या लगाया गया था? आपातकाल लगाया गया था। ये बात आपको ध्यान देनी है। 25 जून 1975 की ये बात है। अब जब आपातकाल लगता है तो राष्ट्रपति के पास कुछ शक्तियां हैं जिनसे वे हमारे मूल अधिकारों को, उनको, उनका जो इंप्लीमेंटेशन है उसको रोक सकते हैं। किसको रोक सकते हैं? मेरी बात ध्यान से समझना। आर्टिकल जो 358 है, अगर ये आपने सोचा है तो आपने बिल्कुल गलत सोचा है, क्योंकि आर्टिकल 358 केवल 19 द्वारा दिए गए अधिकारों से संबंधित है। ठीक है, लेकिन अगर हम सभी अधिकारों की बात करें तो जो अनुच्छेद 359 है वो कहता है, वो कहता है कि क्या किया जा सकता है भाई, आपका आपातकाल के ड्यूरेशन में 359 के द्वारा अधिकारों को, अधिकारों को स्थगित किया जा सकता है। आपको इतनी बात समझ आ गई है। चलिए आगे चलते हैं और चीजों को समझते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? बड़े प्यार से ये बात समझना कि क्वेश्चन नंबर है, भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा किसके द्वारा दिया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपने जैसे ही देखा होगा तो आंसर कर लिया होगा, चुनाव आयोग। चुनाव आयोग के पास यह अधिकार है जो हमारा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम है, लोक प्रतिनिधित्व, लोक प्रतिनिधित्व एक्ट है 1951, उसके अंतर्गत ये जो पावर है ये है चुनाव आयोग के पास। आ रही है इतनी बात समझ में? चलो आगे चलते हैं। अगला ये पूछा गया है सवाल, ये है तास, टी ए डबल एस, कहाँ की समाचार एजेंसी है? आपको बिल्कुल ध्यान देना है। चार ऑप्शन आपके पास हैं और अगर आप सोच समझ के तुक्का लगाएंगे तो शायद आपका है ना ये क्वेश्चन जो है सही हो जाए। इस तरह के क्वेश्चन रखे जाते हैं ताकि आपकी जनरल अवेयरनेस को चेक किया जा सके और आप आंसर दे पाएंगे। आप क्या आंसर दे पाएंगे? तो आप आंसर दे पाएंगे रशिया। देखिए आइएगा, ध्यान दीजिएगा, रशिया पूछा गया है, पूर्व सोवियत संघ रूस की समाचार एजेंसी है। सोवियत संघ के विघटन के पश्चात इसे वर्ष 1992 में information information telegraph agency of रूस आईटीआर टास में समाहित कर दिया गया। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2014 में पुनः इसका नाम तास कर दिया गया है। चलिए समझ आई बात आपको, है ना। रशिया और यूक्रेन न्यूज में है।
भारत के प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त 1987 में कहां हुई थी? देखिए ये क्वेश्चन आपके लिए क्यों डाला गया है प्यारे बच्चों, आप हैं Uttarakhand की तैयारी करने वाले, आपको मालूम होगा Uttarakhand का, Uttarakhand का पहला विश्वविद्यालय विधि विश्वविद्यालय, Uttarakhand का जो विधि विश्वविद्यालय है वो कहां पर स्टैब्लिश किया जा रहा है? तो आप कहेंगे वो विश्वविद्यालय स्टैब्लिश किया जा रहा है रानी पोखरी में। आ रही है बात समझ में, रानी पोखरी में है ना, Uttarakhand के अंतर्गत। तो आप ये समझ लीजिए कि ये वाला क्वेश्चन उसी से रिलेट करते हुए बनाया गया। पहले की बात है तो ये है बंगलुरु में, आंसर हो जाएगा बंगलुरु। आ रही है आपको, उम्मीद है आपको ये बात समझ आ रही होगी और आपकी तैयारी को और अच्छा लग रहा होगा। ये बिल्कुल अच्छे यूनिक और बड़े क्वेश्चन लेवल हैं ताकि आपका पटवारी जैसा एग्जाम भी एकदम क्लियर हो जाए और आपको वहां पर करने में बहुत सारी हेल्प मिले और आप अपनी तैयारी को कर पाए बूस्ट। मौलिक अधिकारों की अवधारणा ली गई है तो हम कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ते हैं, बार बार मैं वो बात रिपीट करता हूं, हम कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ते हैं sources of the, sources of the Indian, sources of the Indian constitution. ठीक है, आ रही है बात इतनी आपको समझ में, ये बात आपको ध्यान देनी है। तो आप जैसे ही देखा होगा मौलिक अधिकार हमने कहां से लिए हैं, यूएसए से। अगर बात करें प्रेसिडेंट की, वाइस प्रेसिडेंट की, सुप्रीम कोर्ट की, ये सारी चीजें हमने कहां से ली है, और मौलिक अधिकार तो हमने लिए ही हैं जिन्हें हम फंडामेंटल राइट कहते हैं। फंडामेंटल राइट भाग, भाग तीन में है, उम्मीद है आपको ये बात समझ आएगी, भाग तीन में है, तो ये हमने लिए हैं यूएसए से। आगे चलते हैं। अब ये वाला स्टेटमेंट ध्यान से पढ़ना, आपको चीजें समझ आएगी। मैंने हमने बात करी संविधान संशोधन की, क्या बात करी, संविधान संशोधन की। तो देखो जो संविधान संशोधन होता है वो होता है आर्टिकल 368 के अंतर्गत। क्या होता है, संविधान में संशोधन होता है। तो जब हम संविधान में संशोधन करते हैं, एक ऐसा ही संविधान संशोधन किया गया, और संविधान संशोधन जब किया गया तो हमने ऐड किया नाइन्थ शेड्यूल। संविधान में कितने शेड्यूल थे, तो बारह शेड्यूल, आठ शेड्यूल थे, आठ अनुसूचियां थी और चार उसके बाद जोड़ी गई। चार में से एक अनुसूची है नाइन्थ शेड्यूल, नौवीं अनुसूची, उसी से सवाल है। पूछा गया भारत की संसद किसी कानून विशेष को भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची में डाल सकती है। बात बिल्कुल सही है, संसद किसी कानून विशेष को भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची में डाल सकती है, सही है। नौवीं अनुसूची में डाले गए किसी कानून की वैधता का परीक्षण किसी न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता एवं उसके ऊपर कोई निर्णय भी नहीं किया जा सकता। ये बात गलत है। ये बात उन्नीस सौ इक्यावन के मामले में कही जाती तो शायद बात बिल्कुल सही होती, लेकिन आपको ध्यान देना है 2007 में ये बात लिख दी गई कि उन, जो भी आप शेड्यूल में, नाइन्थ शेड्यूल में जो भी आप कानून डालेंगे उसकी न्यायिक वैधता की जांच करने का अधिकार कोर्ट के पास होगा, न्यायालय के पास होगा। तो उपयुक्त में से कौन से सही है? सही है केवल एक, आपको ये ध्यान देना है। एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 249 संबंधित है, किससे संबंधित है? कहा गया राष्ट्रपति आपातकालीन की शक्तियां, तो बच्चे बच्चे को हमने बताया है अभी, एक एक बच्चा जानता है कि 352, 356 और 366 ये तीनों ही आपातकाल से संबंधित हैं। तीन सौ बावन में नेशनल इमरजेंसी है, स्टेट इमरजेंसी यानी कि आप प्रेसिडेंट रूल कहेंगे, और यह है फाइनेंशियल इमरजेंसी। लोकसभा का विघटन बिल्कुल भी नहीं, लोकसभा के विघटन से बिल्कुल संबंधित नहीं है। संसद की प्रशासनिक शक्तियों से संबंधित है, बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ये नहीं है। तो क्या हुआ, राज्य सूची के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से संबंधित चीज को बताया गया है आर्टिकल 249 में।
चलो, तो 2011 की जनगणना जो कि अब बदलने वाली है, 10 सालों में होती है तो 2021 में होगी, कोविड की वजह से लेट चल रही है, लेकिन 2011 के आंकड़े लगातार एग्जाम में आ रहे हैं, आपके एग्जाम में आ रहे हैं, आपको जनसंख्या पढ़ लेनी है, पढ़ लीजिए तो आपको काफी हेल्प मिलेगी। अब अगर बात को समझें तो बात यह है, ये पूछ रहा है कि 2011 की जनसंख्या के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व डेंसिटी कितना है, डेंसिटी कितना है। डेंसिटी का मतलब होता है एक स्क्वायर किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या, एक स्क्वायर किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या कितनी है, या 325 है, 335 है, 382 है, 385 है। अगर आपने आंसर ये चुना है तो आपने कर लिया है गलत। सही क्या होगा? सही होगा 382। आपको ये ध्यान देना है, 382 जो है वो भारत की जनगणना के हिसाब से जनसंख्या घनत्व है 2011 का, ठीक है। चलिए, 2011 की जनगणना से संबंधित अतिरिक्त आंकड़ों के अनुसार भारत के किस समुदाय में सबसे कम लिंग अनुपात है? क्वेश्चन को गहराई से समझना यह आसान क्वेश्चन नहीं है, लग सकता है कि आपको आसान है, पूछा गया है। सबसे पहले आपको यह मालूम हो कि लिंग अनुपात, लिंग अनुपात का मतलब है 1000 पुरुषों, 1000 जो मेल हैं उन पर फीमेल की क्या संख्या होगी, ये दोनों का रेशो पूछा गया है, ठीक है। तो मेल 1000 है और फीमेल को पूछा गया है कि कितनी होगी, तो यही लिंग अनुपात होता है, इसको समझना। बौद्ध, सिख, जैन, मुस्लिम किस धर्म में सबसे कम लिंग अनुपात है, मतलब 1000 पुरुषों में महिलाओं की संख्याएं सबसे कम है। तुक्के आपको लगाने होंगे अब यहां पर, क्योंकि एक गहराई वाला कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है और आपको नोट भी कर लेना है। जो आंसर मैं आपको दूंगा आप यकीन नहीं कर पाएंगे, लेकिन यही सच है। आपको ये लगभग लगभग 1000 पुरुषों में 893 के आसपास है और यही इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, फोटोवोल्टिया सेल संबंधित है, ऊर्जा से क्वेश्चन है, चार है। हमने आपको कहा था कि ऊर्जा संसाधन जैसी एक चीज होती है जिसको बच्चा बच्चा पढ़ता है ज्योग्राफी के ड्यूरेशन में। कहां पर पढ़ता है? जब वो ज्योग्राफी पढ़ता होगा। तो देखो हमने पढ़ा फोटोवोल्टिया सेल, जैसे ही अगर आपको ये शब्द दिखाई दे फोटो, आपको फोटोसिंथेसिस याद आ जाएगा और फोटोसिंथेसिस वर्ड याद आ जाएगा तो आपको सूर्य याद आना चाहिए, सौर ऊर्जा से संबंधित होता है ये सारी चीजें। इतनी बात आ रही है क्लियर आपको समझ में? अब तक के क्वेश्चन अगर आपको अच्छे लग रहे हैं और आपके क्वेश्चन गलत या सही हो रहे हैं, अगर गलत हो रहे हैं तो घबराइए मत, उम्मीद रखिए कि आपके डाटाबेस में नए क्वेश्चन अब ऐड हो रहे हैं, आपको ये ध्यान देना है, ठीक है। और ये बात समझ में, चलिए अगला क्वेश्चन पढ़िए। सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर कहां पाया जाता है? सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर कहां पाया जाता है? आपने जगहें देखी होंगी तो अधिकतर जगहें आपको राजस्थान की दिख रही होंगी, ये झारखंड की जगह है सिंहभूम। सिंहभूम कहां है? तो आप कहेंगे झारखंड के आसपास, ठीक है। आ रही है बात समझ में? संगमरमर। अब देखो आंसर है मकराना। मकराना का मार्बल जो है, संगमरमर जो है बहुत ज्यादा फेमस है, तो आपको संगमरमर याद रखना है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती, कई बार ये क्वेश्चन पूछा और बताया गया है, मिश्रित खेती की विशेषता है, यानी कि मिश्रित खेती में क्या होता है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। आज से पहले आपको कभी ये मालूम नहीं होगा, लेकिन अब बच्चा बच्चा इसको जानेगा और समझेगा कि इसका आंसर है जब पशुपालन और कृषि यानी कि कोई फसल जो है वो एक साथ उत्पादित की जाती है तो उसको कहते हैं मिश्रित खेती। मिश्रित खेती का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि एक ही प्रकार की खेती या दो प्रकार की खेती की जा रही हो, बल्कि उसका मतलब है कि पशुपालन और सस्य उत्पादन को एक साथ करना। आगे आते हैं, जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है वह है। प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, बड़े बड़ों ने इस पे बहुत छोटी-छोटी गलतियां की हैं। वो बड़े-बड़े और छोटी-छोटी गलती करने वाले बच्चे पढ़ते नहीं है क्वेश्चन को और सीधा आंसर पे टूट पड़ते हैं, क्योंकि उनको आदत पड़ गई है रट्टाफिकेशन की। लेकिन एग्जामिनर भी चालाक है, वो आपको 60 सवाल ऐसे देता है जो रट्टे वाले होते हैं, लेकिन बाकी 40 सवाल कॉन्सेप्चुअल बेस्ड होते हैं जिसमें ऑप्शन और भाषा का खूब खूब प्रयोग किया जाता है। ध्यान देना, बोला जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर, जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है। देखो जो ताप अंतर है ना, इसका मतलब है मैक्सिमम ताप का और मिनिमम ताप का जो अंतर होता है वो क्या हो, वो मिनिमम हो भाई, मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर, ठीक है। आप इसी को इस तरीके से समझ सकते हो कि एक चीज होती है, एक टर्म होती है जिसे हम परास कहते हैं, जिसे हम रेंज कहते हैं, वो न्यूनतम होनी चाहिए। आ रही है बात समझ में? मतलब ऐसी एक जगह जहां पर मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर के बीच बहुत बड़ा डिफरेंस ना हो, एकदम छोटा सा डिफरेंस हो, ज्यादा डिफरेंस ना आए। आ रही है बात समझ में? अब देखो ये कौन सा स्थान होगा, तो अब तक आपने आंसर सुन लिया होगा, समझ गए होंगे भूमध्य रेखा। आप में से कई लोगों ने कर्क रेखा करा होगा, कई लोगों ने मकर रेखा करा होगा, कई लोगों ने उत्तरी ध्रुव करा होगा, तो आप हो जाओगे गलत, क्योंकि यही एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दी है। तापांतर भूमध्य रेखा पर देखो, भूमध्य रेखा पर क्या होता है, पूरे वर्ष भर सूर्य जो है दो बार वहां पर सर पर एकदम चमकता है और पूरे साल भर वहां पर रोशनी रहती है। मेरी बात ध्यान से समझना, है ना। फिर क्या होता है, भूमध्य रेखा का क्या मतलब है, थोड़ा सा गोला बनाते हैं और आपको समझाया जाएगा। ये पृथ्वी ऐसे मान लो साढ़े तेईस डिग्री पे झुकी हुई है, हम ये ले रहे हैं, ठीक है। और ये जो रेखा है ये है जीरो डिग्री, और ये जो है ये है मकर रेखा यानी कि कैप्रिकॉर्न लाइन है, ठीक है। और ये जो है वो है आपकी कैंसर रेखा, ठीक है। तो ये वाला जो क्षेत्र होता है उष्ण, उष्ण क्षेत्र कह, कहते हैं इसको, है ना, आपको समझ आ रहा होगा, ट्रॉपिकल जोन कहते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि जो ये वाला भूमध्य रेखा का क्षेत्र है, यहां पर तापमान लगातार एक जैसा ही बना रहता है। मतलब अगर गर्मी है तो वह गर्मी ही रहेगी, बहुत ज्यादा फर्क नहीं आ जाएगा कि एक बार 40 डिग्री हुआ और एक बार क्या आ गया, रेंज में फर्क आ गया और 12 डिग्री तक टेम्परेचर चला गया, इतना डिफरेंस नहीं आएगा। एक डिफरेंस जो होगा वो मानक के आधार पर बना रहेगा। तो तापांतर न्यूनतम होता है वो कहां पर होता है, भूमध्य रेखा पर होता है। आइए आगे चलते हैं। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता है? कहां से नहीं बनाता है? बांग्लादेश से। तो प्यारे बच्चों आज आप जानोगे, ध्यान देना, इंडिया का मैप आपको देखना चाहिए। बार बार अगर आप इंडिया का मैप देखोगे तो आपको बहुत सारी चीजें अलग अलग ड्यूरेशन में समझ आएंगी। इस बात को आपको थोड़ा सा समझना होगा। आ रही है इतनी बात आपको समझ में?
ठीक है, तो देखो नागालैंड है, मिजोरम है, असम है, मेघालय। बोला है सीमा से अपनी सीमा नहीं बनाता है, नहीं बनाता है तो कौन नहीं बनाता है? तो अगर आप नागालैंड को थोड़ा सा देखोगे तो आपको आंसर एकदम क्लियर एंड कट मिल जाएगा। मिजोरम, असम और मेघालय, ये मेघालय है, मेघालय नहीं मेघालय है और मिजोरम। तो ये तीनों के तीनों जो हैं अपना बॉर्डर शेयर करते हैं किसके साथ? बांग्लादेश, क्योंकि कंट्री है भैया, बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं, लेकिन कौन नहीं करता है? तो नागालैंड नहीं करता है। आगे आते हैं, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? आबादी वाला पूछा है, ध्यान देना। अब आप कहोगे माजुली, अंडमान, लक्षद्वीप और सलसेट। तो देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा हुआ है और इसका आंसर होता है सलसेट। सलसेट द्वीप का ही दूसरा नाम है मुंबई। मुंबई एक आइलैंड में अवस्थित है ऐसा बताया जाता है, तो सलसेट इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि वहीं की जनसंख्या सबसे ज्यादा है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तट कोची बंदरगाह से संबंधित है? तट कौन सा कोची बंदरगाह से संबंधित है? ध्यान देना। देखो एक मैप भी हमने लगाया हुआ है और इसको हम कहते हैं वेस्टर्न घाट। क्या कहते हैं इसको? जहां पर मैं लाइन लगा रहा हूं यह है वेस्टर्न घाट, और बस यहीं पर रुक जाइए। और इस वाले हिस्से को आप कहते हैं ईस्टर्न घाट, ठीक है, ये यहां पर मिल रहे हैं वो है नीलगिरी, मेरी बात समझना। तो जो ये केरल वाला हिस्सा है जिसे हम मालाबार तट कहते हैं, इसका नाम है मालाबार तट। क्या है? मालाबार, मालाबार तट। ये वाला जो तट है गोवा तक वो है कोंकण तट, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है वो है कोरोमंडल। क्या है? कोरोमंडल है। आ रही है इतनी बात समझ में? इसको हम कहते हैं उत्तरी सरकार, उत्तरी सरकार तट। क्या कहते हैं? उत्तरी सरकार तट कहते हैं। उम्मीद है आपको बात समझ में आ रही होगी। इंडिया का मैप बिल्कुल समझिए। अब आपको क्या है, क्या क्वेश्चन आसान लगा आपको? अब आपको समझ आएगा कोची बंदरगाह है तो कहाँ है भाई? सर ने कहा मालाबार, तो बिल्कुल एकदम तुक्का मार दे देंगे और एग्जैक्टली आंसर भी यही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मालाबार हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? आगे चलते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है उसके बारे में हम बात करेंगे। स्थापित हुआ था, कब स्थापित हुआ था? ध्यान देना, एक नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट है और एक होता है एनडीआरएफ। क्या होता है? एनडीआरएफ, ठीक है। अगर आप सबको मालूम है कि सुनामी कब आई थी, 2004, तो आप 2004 मारेंगे और आपको लगेगा कि सही हो गया, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। क्या सही आंसर है? तो आंसर है 2005। 2005 में क्या स्टैब्लिश किया गया? ये एनडीआरएफ कब स्टैब्लिश किया गया? 2006 में। क्या है NDRF? National disaster rescue force. समझ में आ रही है आपको बात? तो आपको ये ध्यान देना है, 2006 एनडीए में इस तरह के सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं। पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? प्यारे बच्चों, आपने क्या किया होगा, आपने देखा होगा कि सर प्रैक्टिस सेट हम आपके लगातार कर रहे हैं, आपने फिर से एक और सोलर सिस्टम से सवाल दे दिया और हमने पिछली बार मंगल करा था, इस बार भी हम मंगल कर देंगे। तो प्यारे बच्चों ये हो जाएगा गलत, क्योंकि पिछली बार ऑप्शन में शुक्र नहीं था। क्या नहीं था? शुक्र नहीं था। आंसर क्या हो जाएगा? शुक्र हो जाएगा, वीनस हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान देनी है।
खेल प्रशिक्षकों के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार, द्रोणाचार्य किस वर्ष स्थापित किया गया? आपको मालूम होगा हाल ही में खूब लोगों को द्रोणाचार्य दिया जाता है। किसको दिया जाता है? तो ये खेल के क्षेत्र में प्रशिक्षकों यानी को कोच को दिया जाता है, गुरु को दिया जाता है। इसी तरह का एक और है अर्जुन अवार्ड। क्या है? अर्जुन अवार्ड। आ रही है इतनी बात समझ में? तो अर्जुन अवार्ड कब स्टार्ट किया गया? तो आप कहेंगे 1961 में, ठीक है। तो आप कहोगे द्रोणाचार्य कब किया गया? तो आंसर है 1985 में अवार्ड द्रोणाचार्य स्टार्ट किया गया। आगे चलते हैं और बात को समझते हैं। ईएमआई का पूरा रूप, ईएमआई जो है उसका पूरा रूप क्या है? इस तरह के क्वेश्चन लास्ट प्रीवियस ईयर, मतलब आप कहोगे कि लास्ट होने वाले जो Uttarakhand के एग्जाम से उसमें देखने को मिले थे, तो आसान क्वेश्चन हो जाएगा और आप लगा देंगे, कहेंगे इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट। इसे ज्यादा और समझाने की जरूरत तो नहीं है, आपको फुल फॉर्म आ रही है एग्जाम में, याद कर लेनी है जो जो न्यूज में है। ईमेल का जन्मदाता, ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? कंप्यूटर से रिलेटेड एक और सवाल है, तो ध्यान दो, रे टॉमलिंसन, रे टॉमलिंसन। कंप्यूटर पढ़ लो, बेसिक कंप्यूटर भी अगर आप पढ़ लोगे तो आपके एग्जाम के हिसाब से काफी सफिशिएंट हो जाएगा। किसी कीबोर्ड पर एंटर की, एंटर की का अन्य नाम है, एंटर की जो होती है उसका अन्य नाम क्या होता है, बस यही बताना है, तो ध्यान दो। एग्जीक्यूट क्यू की को कहते हैं एंटर की। आ गई इतनी बात समझ में, याद करने वाली चीजें हैं ये सारी। पंडवानी किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य शैली है? तो आपको मैंने कई बार बताया कि देखो समझना होगा कि कुछ चीजें होती हैं डांस, जो डांस होते हैं वो होते हैं या तो फोक डांस होते हैं और एक डांस जो होते हैं वो होते हैं क्लासिकल डांस। आपको कौन से डांस याद रखने हैं? तो आपको क्लासिकल डांस याद रखने हैं, जैसे भारत या भरतनाट्यम, माफ कीजिएगा इसे भरतनाट्यम कर देंगे, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी कर सकते हो, कुचिपुड़ी समझ सकते हो, है ना। इसी तरह से आप मोहिनी अट्टम समझ सकते हैं, मोहिनी, मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम, ठीक है, मोहिनी, तो मोहिनी अट्टम समझ सकते हो, मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम को आप समझ सकते हैं। इसी तरह से आप जो है केरला का, केरला का कुचिपुड़ी हो गया, मोहिनी अट्टम हो गया, कत्थक आप समझ सकते हो, कत्थक हो गया, ओडिसी हो गया, ठीक है, ओडिसी हो गया, और आप समझ सकते हो मणिपुरी। क्या समझ सकते हो? मणिपुरी। एक और समझ सकते हो जिसे हम सत्रिया कहते हैं। तो देखो बाकी तो आपको नाम से याद हो गए होंगे, सत्रिया जो होता है वो होता है असम का, मोहिनी अट्टम जो होता है वो होता है केरल का, कुचिपुड़ी जो होता है वो होता है आंध्र प्रदेश का। आ रही है इतनी बात आप लोगों को समझ में, ठीक है। ये होते हैं क्लासिकल डांस, क्लासिकल डांस, और कुछ होते हैं फोक डांस। फोक डांस वो वाले डांस है जैसे पंडवानी की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे आप चौफला कह सकते हैं, जैसे आप गरबा कह सकते हैं, जैसे आप गिद्दा कह सकते हैं। पंडवानी किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य है? तो भैया ये है छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है पंडवानी। Uttarakhand के मामले में, Uttarakhand के मामले में पंडवानी जो है एक, एक जो है, इसकी डांसर है वो है तीजन बाई। तीजन बाई पांडवानी की बहुत फेमस डांसर है, तो Uttarakhand की भी तीजन बाई है। Uttarakhand की तीजन बाई कौन है? तो आप कहेंगे कबूतरी, कबूतरी देवी, है ना। Uttarakhand से रिलेटेड सवाल है, हुआ कि नहीं? तो आपको ये याद रखना है, पंडवानी इसीलिए दिया गया है, ये छत्तीसगढ़ का एक डांस है।
अब आते हैं रीजनिंग वाले सवालों में। एक अनुक्रम किया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। इस तरह के कोडिंग डिकोडिंग वाले सवाल आते हैं, रीजनिंग की क्लासेस चल रही हैं तो आप उसको पढ़िए, देखिए बार बार और आपकी चीजें आसान हो जाएंगी। अगर आप देखें तो इसका नंबर है एक, यह है पांच, यह है नौ और यह है तेरह। तो देखोगे चार ऐड हो रहा है, चार ऐड हो रहा है, नौ और चार तेरह, तेरह और चार सत्रह ऐड हो रहा है। तो सत्रह का आंसर यानी कि सत्रह बोले तो क्यू हो जाएगा। एबीसीडी आपको याद कर लेनी है। कोडिंग डिकोडिंग की क्लास करके सर्च कीजिए, पाठशाला की क्लास है, बिल्कुल पढ़िए, आपको समझ आएंगी चीजें। यहां पर देखिएगा, यहां पर दो प्लस हो रहा है, यहां पर तीन, यहां पर पांच, यहां पर यहां पर सात ऐड हो रहा है। अगर इस क्रम में हम आगे जाएं तो दो तीन पांच सात, तो यहां पर ग्यारह ऐड हो जाएगा। क्यों ग्यारह ऐड होगा, मेरी बात समझना। ये सब वे संख्याएं हैं जो केवल अपने से या तो अपने से विभाजित होती हैं या एक से विभाजित होती हैं। तो अगर मैं नौ को रख लूंगा तो नौ नौ से विभाजित होगा, तीन से विभाजित होगा और एक से विभाजित होगा। तो मैं यहां पर ग्यारह ही ऐड करूंगा और जैसे ही ग्यारह ऐड करूंगा तो मुझे नौ ऑप्शन में मिलेगा, आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को समझते हैं। दिए गए विकल्पों में से क्या चुनना है? विषम अक्षर चुनना है, विषम शब्द को चुनना है, इस बात को ध्यान देना है आपको। उम्मीद है आपको इस सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए देखिएगा, चार ऑप्शन है, इसमें से एक विषम चुनना है, मतलब तीन चीजें एक जैसी होती हैं और बाकी एक अलग होती है। पेन, मोमी रंग, पेंसिल, ये क्या है? ये लिखने की चीजें हैं, जबकि पुस्तक जो है उस पर लिखा जाता है, है ना। पुस्तक जो होती है तो उस पर लिखा हुआ होता है, तो प्रिंटेड होती है उस पर, ठीक है। तो पेन, मोमी रंग और पेंसिल जो होता है उससे लिखा जाता है, बुक से लिखा नहीं जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्ग इकाई अंक नहीं हो सकता? अब कई लोगों को ये क्वेश्चन नहीं समझ आएगा कि क्या है। देखो, जब हम किसी नंबर का स्क्वायर करते हैं, एक का स्क्वायर करो एक आएगा, दो का स्क्वायर करो तो चार आएगा, तीन का कर दोगे तो नौ, और इसी तरीके से चलता रहेगा। चार का कर दोगे तो सोलह, पांच का कर दोगे तो पच्चीस, और छह का भी कर लो भाई, छह का सत्ताईस, सात का स्क्वायर कर लो फोर्टी नाइन, आठ का भी कर ही लो जब इतना हो गया है तो चौसठ, और नौ का कर लोगे तो इक्यावन मिल जाएगा। आ रही है इतनी बात समझ में? नाइन का स्क्वायर इक्यावन हो जाएगा, दस का कर लोगे तो सौ हो जाएगा। ये बात आपको समझ आ रही होगी। अब आप देखो, बोला पूर्ण वर्ग हो और उसका इकाई अंक ना हो, मतलब जो यहाँ पर जो इकाई अंक में आ रही है, क्योंकि नौ दस के बाद फिर से वही नंबर रिपीट होंगे, क्या नंबर होंगे? ग्यारह बारह तेरह, यानी कि चौदह, फिर से वही नंबर तो चलेगा, चार पांच छह सात आठ नौ के बाद फिर जीरो आ जाएगा। आ रही है इतनी बात समझ में? तो पूर्ण वर्ग का इकाई अंक नहीं है तो एक चार होगा, ठीक है, छह भी होगा, चार होगा, छह होगा, पांच होगा, नौ होगा। क्या आठ आपको दिख रहा है किसी नंबर के आगे? अगर आप आठ का भी करते हो तो आपको मिलता है चौसठ, ठीक है। किसी भी नंबर का कर लो, अब आठ को कहीं भी ले जा लो, आप ट्वेंटी एट में ले जा लो तो आठ नहीं होगा। ये वाली बात आ रही है समझ में आपको? पूर्ण वर्ग का इकाई अंक जो है वो आठ नहीं होगा। ये बात नौ तो आपको मिल ही रहा है ना, फोर्टी नाइन में मिल रहा है, थर्टी सिक्स में मिल रहा है, दो दो चार में मिल रहा है, तो नौ आठ जो है वो नहीं होगा। यही इसका सही आंसर है। अगला आते हैं, करंट अफेयर का क्वेश्चन है। धर्मा गार्डियन, धर्मा गार्डियन किन दो देशों के बीच युद्ध अभ्यास? युद्ध से आपको याद आएगा, क्या याद आएगा युद्ध से आपको? आपको युद्ध से याद आएगा यूक्रेन और रशिया के बीच। तो धर्मा गार्डियन जो है ये युद्ध अभ्यास है किन देशों के बीच होता है? दो हज़ार 18 से ये स्टार्ट हुआ है। अगर 2018 से याद हुआ, स्टार्ट हुआ है तो भारत और जापान के बीच, भारत और जापान के बीच या युद्ध अभ्यास होता है, आपको ये याद रख लेना है। छोटी छोटी सी बात है, इंडिया और भारत और रशिया के बीच में होता है इंदिरा। क्या होता है? इंदिरा। इसको ऐसे लिखेंगे तो इससे इंडिया और रा से रशिया हो जाएगा। ठीक है, आ रही है आपको इतनी बात समझ में। आगे चलते हैं। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? अगर आप सोच रहे हैं झांसी में है तो आप बिल्कुल गलत हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि झांसी में जो हवाई अंतर्राष्ट्रीय अड्डा है वो है अहिल्याबाई। क्या है? अहिल्याबाई, अहिल्याबाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ठीक है, पोर्ट ब्लेयर अगर आप कह रहे हो तो आप यहां भी गलत हो जाओगे। क्यों? पोर्ट ब्लेयर में कौन सा है? तो आप कहेंगे वीर सावरकर। वीर सावरकर जो है अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा है। अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां है भैया? पोर्ट ब्लेयर में है। तो सही आंसर हो जाएगा वाराणसी में। आ रही है इतनी बात आपको समझ में। लाल बहादुर शास्त्री वाराणसी, और वाराणसी मोदी जी की संसदीय क्षेत्र है। चलिए अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय दलहन शोध संस्थान, केंद्रीय दलहन शोध संस्थान कहाँ है? दलहन कहाँ है? तो ध्यान देना, आपने जैसे ही करा होगा कटक, आप हो जाएंगे गलत, क्योंकि कटक, कटक में चावल अनुसंधान संस्थान है। ठीक है, करनाल में क्या है? डेयरी है। भोपाल में छोड़ दीजिए, और आंसर हो जाएगा कानपुर। क्या आंसर हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा कानपुर। याद दीजिएगा दलहन शोध संस्थान है। आगे चलते हैं। 2020 ओलंपिक 2021 जापान में भारतीय हॉकी टीम ने किस देश को हराकर ओलंपिक कांस्य पदक जीता था? देखो ये हिस्ट्री का मूवमेंट है एकदम, है ना। भारत ने इतिहास रचा है बहुत सालों बाद, इकतालीस सालों बाद, लगभग 41 इयर्स के बाद। तो क्या हुआ, ओलंपिक में कांस्य पदक जीता भैया पुरुष हॉकी टीम ने। भारतीय हॉकी टीम ने किस देश को हराकर ओलंपिक में कांस्य पदक जीता, यानी तीसरे नंबर का पदक जीता। तो किसे हराया था? तो जर्मनी को हरा करके जीता था। किसको हरा करके? जर्मनी को हरा करके ये पदक जीता था। आसान क्वेश्चन था, बस सोचने की देरी है, लेकिन आपको याद रखनी चाहिए, पुरानी चीजें हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, पश्चिम बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे? आप कहेंगे ये सवाल कैसे दे दिया, इस सवाल का क्या मतलब बनता है? भाई बड़े इंपॉर्टेंट आदमी थे और ऐसे सवाल आए हैं। आप सभी सरोजिनी नायडू को जानती हैं, जानते हैं, यूपी का मामला है। पट्टाभी सीतारमैया को जानेंगे तो एमपी का मामला है। विजय लक्ष्मी पंडित को जानेंगे तो यूएन में पहली महिला भारत की पहली रिप्रेजेंटेटिव थी, पहली जो थी वो प्रतिनिधि थी, पहली प्रतिनिधि थी, आपको ये ध्यान रखना है। ठीक है, आ रही है इतनी बात समझ में। आंसर हो जाएगा चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी। चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी कहाँ के? पश्चिम बंगाल के। क्वेश्चन क्यों रखा गया भैया? अगर आप देखोगे तो पश्चिम बंगाल की जो सीएम है, पश्चिम बंगाल की जो सीएम है यानी कि दीदी जो है उनका और वहां के गवर्नर का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। नाम है जगदीश धनखड़, है ना, जगदीश धनखड़ उनका नाम है, इस तरह से। तो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, इसलिए क्वेश्चन रखा और आपको अच्छा लगा होगा चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी का नाम जान करके। अगली तरफ चलते हैं, है ना। तो इतने क्वेश्चन हमने 100 कवर कर लिए हैं। Pathshala Rishikesh के रिजल्ट्स बोलते हैं, हर एग्जाम के रिजल्ट आपको मिलेंगे। Pathshala Rishikesh कोचिंग के आपको ऑफलाइन बैचेस एनरोल कर लेने हैं, सभी न्यू बैचेस चल रहे हैं। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, इंस्टाग्राम और हमारे पेपर के लिए, पेपर प्रैक्टिस के लिए आप हमारा telegram channel Pathshala Rishikesh और Pathshala Rishikesh group C, Pathshala Rishikesh group C, group C यानी कि Uttarakhand के लिए चल रहा है, तो वहां पर क्विज के साथ साथ आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं प्रैक्टिस सेट, तो आप अपनी प्रिपरेशन को वहां पर और अच्छे से बूस्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।